हालो गोडिवनी शरियाजमिक पोएम बरते हैं नो में राथ और यह पोएम जिम्स करकप के द्वारा लिखी गई है झालो गजा है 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 तो है है हमारा पोह यह में नो मेंगर और अब कि यह पोएम निकांगे आए जैंप्स कि आपके प्रॉलम्स कि सबसे टाइब यह देखते हैं कि यह तू है हमारा लो में हाव प्हुर यह अधर सुनकर करको क्या लिखता इस अधो ओकी किस बारे भी ми है के आदि एस आप मतलब है चानिकर है हो कोई भी प्रसन होता है या वो कोई भी इंवर प्लश कд अंपर हो सकता है यह सटा सटा है और यह पिज़्यदि जो हमारे जैसा जैसा नहीं हो हमसे अलग हो कर्या इसका новых, नहीं हो इसको spread की आपने सरफ के था, या कोई हमेरा है ज मरे कोई भी जैसा नहीं हो हमसे अलग हो और यह टॉपिक है इस पोईम का नाम है लोम रीडा फॉरेम इसका मतलब हुआ कि दुनिया का कोई भी प्रक्ति ऐसा नहीं है जो हमसे अलग है हम सब दुनिया का सारा प्रक्ति जो है वो हमारे जैसा है हम सब लोग एक जैसरी है इस पूरे पोईम से जमस करके आँको यह मैसेज देना चाहते हैं कि इस दुनिया के रहने वाले सारी यह वो चाहें different culture के हो different religion के हो different country के हो different gender के हो different caste के हो हजानों differentiation हो सकता हमारे मेरे भी हो सकते हैं लेकिalthe overall हम सब के सब एक जैसे है तुझा, थीक है? आप में से कितने लोग इस पीस को समझाएंगी? फस्ट एस्टेंजा को पढ़कर के और उससे आपको क्या समझ भ्यानता है? ये वालाम लाम को थीक है? हम समझाते हैं सबसे पहला हैuchenा हमारा फस्टेंजा को पढ़ते हैं प्रुस्कुरुसम् जाब्टे नो, remember, no mayor strategy, no countries foreign, बनेट, all uniforms, a single body deals, like ours, the land, our brothers walk upon, is earth like this, in which we all sell life, मतलब, याद रखो, दुनिया का कोई भी वैक्तिर, कोई भी इंसान हमसे अलग नहीं है, no countries foreign, कोई भी country foreign नहीं है, बनेट, all uniforms, लेकिए, यहां पे no countries foreign देट, all uniforms का मतलब है, कि अलग-अलग country की सेना है, यहां से यहां पे focus किया गया है, आर्मी के ऊपर, अलग-अलग country की जो आर्मी होती है, बले ही उनकी dress अलग, वो कपडे, अलग रहे हैं, लेकिन उन कपडों के भीतर, उन uniforms के भीतर, हम सब एक जैसे होते हैं, तुनिया के सारे लोग एक जैसे होते हैं, All a single body breathes like ours, the land, our brothers, walk upon, केरा कि, beneath all uniforms, a single body breathes, हम लोग जैसे हम लोग इस जमीन पे चलते हैं, इसी जमीन का कोई दुगरा है, जिस पे हमारे भाई, यहां पे brothers का यूज किया गया है, different country के बासन के लिए, different country के soldier के लिए, तो जो soldier है, वले ही उसका country अलग है, हम उसको इन्हें ही मान करते चल रहे हो, लेगिन वो हमारा भाई है, क्यों, क्योंकि जिस धर्थी पे हम चल रहे हैं, जिस धर्थ पे हम वाग करते हैं, उसी धर्थ पे वो भी वाग करते हैं, इस धर्थ लाई इस धर्थ पे चल रहा है और इसी धर्थी पे हम सब रोग एक दिन जब खतम हो जाएग जब बढ़ जाएंगे, अगर्थ में हम सब इसी धर्थी पे पढ़े होंगे, इस धर्थी की वीपर दोफनाती ही जाएंगे, अगला question जाब देखते हैं पहला sentence देखे इसका वो भी हमारी तरह इसी सन को देखते हैं जो सन हमारा है वही सन उनका भी है वो भी सन से सन का वही उज़ करते हैं सन का यूज़ हम करते हैं वो भी एयर का वैसे ही यूज़ करते हैं एयर से ही भीद करते हैं एयर के कारण ही उनका सांस बूर लिपाते हैं और जिस तरह से पानी का यूज़ हम करते हैं पानी का यूज़ वो भी वैसे ही करते हैं और इसी सब चीज़ों पर dependent है जैसे की हम है आज फेड़ वाइपीस्पूल हर्वेस्ट्स बाइवार्स लॉग विंटर स्टार्वर्ड यहां देखें आज फेड़ वाइपीस्पूल हर्वेस्ट्स मतलब जब कंट्री में टीस होता है तो कंट्री जब आपरस में लड़ नहीं रही होती है जब कंट्री के लितेर में टीस होता है तो अच्छी हर्वेस्ट होती है और उस हर्वेस्ट के बारा उनका लाइफ चलता है वो उस हार्वेस्ट पसल को खाते हैं, वो असा अंती पर अपना जीवन जी रहे होते हैं, जब गडाई नहीं हो रही होती है तब, और आगे है कि by was long winter start, लेकिन जब लडाई सुर होती है, जैसे जब तक लडाई चल रही होती है, उस समय जैसे winter चल रहा हो, जैसे winter के समय ऐसा होता है यहीं बहुत अच्छी harvest नहीं होती है, वैसे ही लडाई से भी harvest खतम हो जाता है, या harvest को बहुत अच्छा भी बहुत साथ पहुंचती है, तो जब लडाई होती है, तो किसी winter में हुए back harvest की तरब harvest उस सा अच्छा नहीं होता है, फसल उसल अच्छी नहीं होती है, और और लोग स्टारव करते हैं अभी इसका सबसे अच्छा एजमपल रसिया और युक्रेइन के वार पर देखा लिए सकता है दोनों का एकोनोमी और रसिया का दोनों का नाम लादिमीर है आप इससे समझ सकते हैं की दोनों कितने कॉमन है आपको दोनों कंट्रीज के सैनी के एक जिए खड़े हो जाए तो आप उनका फेस देखर के अलग नहीं कर सकते हैं कि कौन उक्रेट का सुनच है का और कौन रश्य का सुनच है लेकिन यह दोनों जो बिलकुर एक जैसे है आज लग रहे हैं बहुत लगे समय से लग साब में से उनकी रड़ाई चल रहे हैं और इसका खामियाजा यह हो इतलब रहा है कि वो सभी रोग जिरको रड़ाई से कोई मतलब में नहीं है जिनको इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि उनका रूलर कौन है वो कौन सी योनिफर्म पहनेंगे यह क्या होँए उनके लिए इंपोर्टेंट यह है कि उनका लाइफ नॉर्म तरीके से चल रहा हो वो सब्बग पढ़सान हो रहा है और युक्रेइन युक्रेइन फूरे वर्ल में विट का सबसे बड़े सप्लाइब से इन था उक्रेइन में प्रोड्यूश होती थी जो उक्ता था वो पुड़ी दुनियां देदा रहा है आज रहा है कि तारण उक्रेइन अच्छी पसल नहीं हो पा रही है और जोड़ दुनिया ये उक्राही माम दुनियां मचा हो रहा है तो उक्रेइन और असिया का वार जब यह सबसे अच्छा इजामपल है कि किस तरीके से दुनिया के हरवेक्टी चाहिए इसी भी देश का वर्ड़ी पैमा हो किसी यूनिपॉर्म में है हरवेक्टी एक जास है और हम लोग बिना मतलब के प्रूसर से लग रहा होते हो किस तराय का नतिजा देश के रहने वाले सली लोगों को सली कॉम लोगों को गतना है हमाले देखे हैं यहां देखे होगों कि इस और लिए लेवर नोट डिफेरिंट फ्रॉम आवर बोन यहां देखे होगों को इस तो किसी मजबूर का हाथ उठा कर देखे है उसका मजबूर कराथ बताता है कि उह कितना मेहिवन करता है तो कह रहा है कि हर वेक्ति दुनिया का हर वेक्ति तरीके से ही लेवर करता है और उसके हाथों का लाइब दुनिया के हर वेक्ति के हाथों इपड़े होई रिफाय बताती है कि उसमें कितनी मेहनत की है वो यूग्रेन का बवसन हो, रसिया का बवसन हो, रसिया का बवक्ती हो, या इंडिया का बवक्ती हो, वो मेहनत करेगा, तो मेहनत करने का असल सबके उपर एक जैसा होगा. Remember, they have eyes like ours that big or slick and strength that can be all white love. करा है कि इस बात को याद रखा जाना चाहिए कि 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 इस भी कंतरे का बॉसन हो, जिसको हम foreign कहते हैं, निस को foreigner कहते हैं कि उपना इन्हेंवी मानते हैं, उसकी बात कर रहा है कि उनकी आँके भी हमारी सब्सक्राइब. यहां पिकित पूर्द रहाएं व भी नगरीक शाल Dingen देख अग्स करहते हैं कि और आधा ही सदि आप का लविक depends कि आपके होता है यहां ही निम्रेंग होगो कोह दो जीता जा सकता है प्रेम से, ताकत को प्रेम से जीता जा सकता है, तो जैसे दुनिया के किसी विवाग के वेक्ति पे, ताकत को प्रेम से जीता जा सकता है. In every language is common life that all can recognize and understand. Formal life ना मत्लब वह जैसे हमारा society होता है, हमारे नाव की लाइफ स्टाइल है, बिल्कुल सीम लाइफ स्टाइल दुनिया के हर पार्ट के हर समाज के लोग का होता है. लोग ऐसा ही सुखर Hoard करना सुखर करते हैं, दिल पर आपने खाने बिले करके और प्रनी पर पूरर करने के लिए बर काम करते हैं, और सर्सम को रोका सुखते पर साम हो सुखर लोग सुखर, राट को सुख लोग सुखर। दुनिया के हर बेस में, हर जगते ऐसा ही होता है, कहीं ऐसा नहीं होता है कि लोग दिल भर सोते हों और आपको जगते हों समसब ऐही हार कि लोगी पर काम करते हैं और आपको सोते हैं तो जब इतनी सारी similarity है तो हम क्यों किसी को foreign कहें और जिसी को पॉरें करें उसने हम लडाई करें, उसको मारें कुछ मडें Let us remember, whenever we are told to hate our brothers, it is ourselves that we shall disposes, betray, condemn Remember, who hit arms against each other It is the human earth that we defy इस बात को हमें साह याव रखना है जब भी हमें कोई कहता है कि वो foreigner तुमसे अलग है यहां बे बात चलगा है वो उसके बंद रहे किसी person है लेकिन हम अपने society में अपने country में अपने state में भी इसको लेख सकते हैं अगर हमें कोई बता रहा है कि कोई particular person तुमसे अलग है और चुकी वो तुमसे अलग है इसलिए तुम उसको मारो चुकी वो तुमसे अलग है इसलिए तुम उसको मारो अगर कोई हमें ऐसा कह रहा है तो इस बात को यार रखने की जड़रत है कि हम उसे नहीं मारेंगे हम स्वयन को परिसान कर रहे हैं हम खुद को परिसान कर रहे हैं हम खुद को बिट्रे कर रहे हैं खुद को ठोका दे रहे हैं खुद की नींदा करना है और खुद को पढवात करना है The government हमें को यह कहता है कि सामने वाला कहती तुमसे अलग है और चुकी हो तुमसे अलग है इसलिए उसको तुम मारो इसको परशान करो तो इसका सीधा मतलब है कि वो हमें किसी और को परशान करने के लिए कह रहा है परवाद करें, रिमेंबर who take arms against each other, it is the human earth that we define, और जब हम एक तुसरे की खिराफ अधियार लेकर करते हैं, जब हम एक तुसरे से जंग लगते हैं, तो हम कुछ और नहीं कर रहे होते हैं, हमारा भी इस कॉमर अर्थ है, इस कॉमर अर्थ को हम गंदा कर रहे होते हैं, हम एक उनका ली वही है, हम लैंड पे पाउंटर खीच सकते हैं, यह के तुपाउंटर नहीं खीच पाएंगे, तो सीम एर, सीम वाटर, सीम लैंड है, तो जब हम एक तुसरे को मार रहे हैं, और एक तुसरे को मार करके अपने लैंड को हम गंदा करने लगते हैं, हम क्या करते हैं जब भी हम एक उसले किना पतियार उखाते हैं तो में जमील को अपने लैंग को घर्थी को गंदा करते हैं आवर हेल्स ऑफ़ायर और गश्ट आउट्रेस्ट आउट्रेस्ट इनोसेंस ऑफ एर्स एव्रीवेर आपके होगा समझे इस इसको क्या थे हमारा क्या है भी हिल्स ओफ़ायर भिप जो भी बारूख बंदूर भंठ या इस तरह जिन चीजों पर हम पर्योंग करते हैं वह और जो कुछ भी पड़े प्रेजंट इने वह भले ही हमारा जो जो जिसनों वह फॉरेनर मान रहे हैं उसको मारते, उसको खतम करने, लेकिन उसको मारते, उसको खतम करने के साथ साथ क्या करता है, यह उस हवा उगंदा करता है, जिस हवा को हम अपना मानते हैं, वो हवा हमारा अपना है, हवा के साथ कुछ ऐसा नहीं है कि वो यूरोग का है, वो रश्या का है, वो उग्रेन का है जैसे ही हम सामने वाले पर बोली दाव के हैं, बंप फेक के हैं, जैसे ही उसके ऊपर बंप गिना हैं तो उसको पड़एसान करने के साथ हमारे जो टुधी हवाय है, जो कॉछमन हवाय है, सबकी है उसको हम गन्दा कर रहे हैं तो हम में जब इतनी सारी similarity है, फिर भी अगर हम दुसरे को परशान कर रखे हैं, तो यह कुछ और नहीं है, हम इस धर्दी को, इस पानी को, इस अवा को खराब कर रहे हैं। तो हम इस बात को यहाद रखे हैं, वह बिलकुल हमारी ज़सा है, और नो कंट्री ज़सा है, दुनिया का कोई भी कंट्रीट ज़सा है, सब जगल का सिस्टम लंगा वैसा ही है, जैसे हमारे ज़सा है। अब हम इस चाप्टर के वारे को चीज़े और देखते हैं, सबसे पहले हैं, सबसे पहले हम देखेंगे, क्या इस चाप्टर में कोई राइमी वर्ड है? इस चाप्टर में कोई राइमी वर्ड नहीं है, तो राइमी वर्ड नहीं होगा। जब राइमी वर्ड नहीं है, तो राइमी वर्ड नहीं होगा। कोई राइमी वर्ड नहीं होगा। हम की सरह देखते हैं कि इस चाप्टर में कोई टिक डिवाइस कौन कौन सा यूज किया गया। तो देखिए, सबसे पहले ये अर्थ को गंदा करने की बात करता है। तब अर्थ को इंसान दूपर डिट करता है। तो परसोनी की किसन होगे। परसोनी केशन एक वर्टिक डिवाइस से और में कुछ डिवाइस है। हम बस अभी की इसको कितना ही जानेगे। नेक्स्ट है हम इस चाप्र से कुछ difficult words वह वर्ट जितका मेनि हमको नहीं बता है। उनको हुआ हुआँ चूस करेंगे। यहां का अंबत है कि अब कल इस चाप्कर से सारे लिक्पाइट वर्स को चूज करके राएंगे अब पोसिस करेंगे कुरून का मत्मत भी मोट करके अपलाएंगे चीक है अब दो यहाँ यहाँ यहाँ